आइए दोस्तों, अब हम सॉल्व करेंगे एनसीईआरटी गणित class 10th prashnavali 12.3 का प्रश्न क्रमांक 10। इससे पीछे जितने भी सारे क्वेश्चन हैं उन सभी को हम सॉल्व कर चुके हैं, आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के चेक कर सकते हैं। तो प्रश्न क्रमांक 10 कहता है कि एक समबाहु त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल 17,320.5 सेंटीमीटर स्क्वायर है। इस त्रिभुज के प्रत्येक शीर्ष को केंद्र मानकर त्रिभुज की भुजा के आधे के बराबर की त्रिज्या लेकर एक वृत्त खींचा जाता है। देखिए आकृति 12.28, ठीक है। इसमें हमें छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करना है और कहता है कि पाई का मान 3.14 लेना है और रूट अंडर 3 का मान लेना है 1.73205, ठीक है। तो सबसे पहली बात है कि हम देखेंगे आकृति 12.28। तो ये हमारे पास आकृति 12.28 है और इसका जो क्षेत्रफल है, यहाँ कहता है कि समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल, यानी इसके ये जो समबाहु त्रिभुज है एबीसी, इस समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना दे रखा है तो वो हम लिख लेते हैं। समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल दे रखा है भैया 17,320.5 सेंटीमीटर स्क्वायर दे रखा है, ठीक है, ओके। अच्छा, समबाहु त्रिभुज की प्रत्येक कोण क्या होता है, 60-60 डिग्री का होता है। तो ये कोण 60 डिग्री का, ये भी कोण 60 डिग्री का और ये भी कोण 60 डिग्री का, इस बात को ध्यान रखना। यानी थीटा के बराबर आप कह सकते हो कि 60 डिग्री हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत। और हमें निकालना छायांकित भाग का क्षेत्रफल, कैसे निकालेंगे, तो ये छायांकित भाग का क्षेत्रफल है। तो सिंपल सी बात है, हम क्या करेंगे, समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल में से ये तीन गो जो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, एक ये त्रिज्यखंड, एक ये त्रिज्यखंड, एक ये त्रिज्यखंड, तो तीन त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल हम क्या करेंगे, घटा देंगे, तो हमारे पास इस छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकल के आ जाएगा। तो भैया तीन त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालने के लिए हमें तो त्रिज्या पता करनी होगी, तो त्रिज्या कैसे निकलेगा, तो त्रिज्या निकलेगा भैया समबाहु त्रिभुज की भुजा से, तो भुजा निकालेंगे तभी हम त्रिज्या निकाल पाएंगे। तो आइए निकालते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, लिखेंगे कि समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर है ना, यहाँ लिखते हैं हल, ठीक है, मैंने लिखा हल, और समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल लिखेंगे, समबाहु त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल। तो समबाहु त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल कितना दे रखा है, 17,320.5 सेंटीमीटर स्क्वायर ये दे रखा है, है कि नहीं। अब हम क्या करेंगे, समबाहु त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है, ठीक है, उसका सूत्र लिखेंगे। तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, वो होता है रूट अंडर थ्री बटा में फोर गुने में भुजा का स्क्वायर और बराबर में ये है सत्रह हज़ार तीन सौ बीस दशमलव पाँच, ठीक है। अब देखो हम क्या करते हैं, चार जो बट्टे में है इधर आएगा तो इसमें क्या हो जाएगा, गुना के रूप में हो जाएगा, क्योंकि भाग से इधर लाते हैं तो गुना के रूप में जाता है, ठीक है। तो हम इसको लिख क्या सकते हैं, इसको हम लिख सकते हैं रूट अंडर थ्री गुना में भुजा का स्क्वायर बराबर सत्रह हज़ार तीन सौ बीस दशमलव पाँच और गुने में चार, करेक्ट। तो ये मैंने लिख दिया है ना। अब हम क्या करते हैं, भुजा स्क्वायर बराबर हम लिखते हैं, भुजा स्क्वायर बराबर क्या होगा, देखिए रूट अंडर तीन क्या गुना में बराबर से इधर लाएंगे लाएंगे तो बट्टा में जाएगा, तो हम लिखेंगे सत्रह हज़ार तीन सौ बीस दशमलव पाँच और गुने में चार, ठीक है, और बटे में रूट अंडर तीन आएगा। तो हम डायरेक्ट क्या करते हैं, रूट अंडर तीन का मान ही पुट कर देते हैं। तो रूट अंडर तीन का वैल्यू क्या लेना है हमको, एक दशमलव सात तीन दो जीरो पाँच, ये रूट अंडर तीन का वैल्यू है, आएगा रूट अंडर तीन बट्टे में। तो हम क्या किए, उसका वैल्यू ही डायरेक्ट रख दिए, ठीक है। तो ये मैंने रख दिया। अब हम क्या करेंगे भैया, अगर यहाँ से दशमलव हटेगा तो क्या होगा, इधर एक लिख, दशमलव पर हटा तो पहले तो एक लिख लो, दशमलव के बाद एक संख्या तो एक जीरो लिख लो, ठीक है। अब इधर देख लो गुने में, इधर दशमलव हटेगा तो इधर एक पड़ेगा और जितना संख्या उतना जीरो, दो दो चार एक पाँच संख्या है तो हम पाँच जीरो रख देंगे, एक दो तीन चार और ये रहा पाँच, कोई दिक्कत नहीं। अब देखो ये और ये दोनों बराबर हो जाएगा, है कि नहीं, ये हो जाएगा एक लाख तिहत्तर हज़ार दो सौ पाँच, ये भी हो जाएगा एक लाख तिहत्तर हज़ार दो सौ पाँच। तो हम दोनों को क्या करेंगे, आपस में काट देंगे। तो चलो हम क्या करते हैं, काट देते हैं, ये इससे कैंसिल। अब देखो ये जीरो से ये जीरो कैंसिल है ना। अब चार से इसमें हम गुना कर लेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा भुजा का स्क्वायर बराबर, ये चार से इसमें गुना करेंगे तो चार और क्या जीरो, चार को जीरो है तो चार को जीरो रख दो, चार को जीरो हो गया, ठीक है। अब आपको पता है कि अगर स्क्वायर हटता है तो इधर रूट पड़ता है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे भुजा बराबर, इसको हम लिख सकते हैं चालीस हज़ार है क्या, हाँ चालीस हज़ार है, स्क्वायर हटा तो रूट पड़ा। चालीस स्क्वायर, चालीस हज़ार को आप क्या लिख सकते हो, तो इसको आप लिख सकते हो कि भैया दो सौ और गुने में दो सौ लिख सकते हो कि नहीं, और रूट है तो रूट, रूट कहता है कि दो गो में से एगो बाहर करो, तो एगो दो सौ एगो दो सौ, दो गो दो सौ में से एगो दो सौ क्या होगा, बाहर हो जाएगा। तो ये बाहर कर दिए, ये सेंटीमीटर में रहेगा, और सेंटीमीटर निकाले क्या, भुजा तो सेंटीमीटर में ही रहेगा, तो भुजा आ गया दो सौ सेंटीमीटर, ठीक है। अब भुजा आ गया तो आप देखोगे ये समबाहु त्रिभुज का क्या है, भुजा है, ये सब ए बी फिर बी सी और ए सी। कोई एक भुजा अगर दो सौ आ गया, तो इसका प्रत्येक भुजा यानी सभी भुजा क्या हो जाएगा, दो सौ। मान लो कि यहाँ से यहाँ तक दो सौ ये भुजा हो गया, ठीक है, दो सौ सेंटीमीटर। तो त्रिज्या कैसे निकालेंगे, तो इस समबाहु त्रिभुज की जो भुजा है इसका आधा यहाँ से लेके यहाँ तक इस वृत्त का त्रिज्या है और यहाँ से लेके यहाँ तक इस वृत्त का त्रिज्या है। फिर आप देखोगे यहाँ से यहाँ तक इस वृत्त का त्रिज्या है। कहने का मतलब सभी वृत्त का जो त्रिज्या होगा वो बराबर हो जाएगा। तो आप कह सकते हो कि यहाँ से यहाँ तक त्रिज्या कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा, तो ये भी सौ हो जाएगा, यानी सभी वृत्त की त्रिज्या जो हो जाएगी वो सौ हो जाएगी, ठीक है। तो त्रिज्या हमारे पास सौ हो गया, तो हम लिखेंगे यहाँ पे डायरेक्ट हम निकाल रहे हैं भैया किसका, तो तीन त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल, इसमें तीन वो त्रिज्य खंड है, ये है कि ये है, एक ये है। तो हम यहाँ पे लिखते हैं तीन त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल, त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, तीन से गुना कर देंगे त्रिज्या खंड के क्षेत्रफल से, ठीक है। तो त्रिज्या खंड के क्षेत्रफल क्या होता है, वो होता है थीटा बटे तीन सौ साठ डिग्री पाई आर स्क्वायर. तो थीटा हमारे पास क्या होगा, थीटा वही होगा साठ डिग्री, क्योंकि समबाहु त्रिभुज के प्रत्येक कोण कितना डिग्री का होता है, साठ साठ डिग्री का। तो थीटा के जगह पे हम साठ डिग्री रख देंगे और बटे तीन सौ साठ डिग्री, और होता है क्या, गुने में पाई आर स्क्वायर होता है, तो पाई का मान हम डायरेक्ट रख देते हैं। तो पाई का मान कितना लेना है, तीन दशमलव एक चार रखो, दे रख दो यहाँ पे तीन दशमलव एक चार, पाई का मान रख दिए। तो थीटा बटे तीन सौ साठ गुने पाई आर स्क्वायर, तो आर हमारे पास क्या त्रिज्या वही सौ है, तो सौ को दो बार गुना करेंगे, सौ स्क्वायर का मतलब सौ को दो बार गुना, सौ गुने में सौ, ये हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, ये दशमलव हटा तो बट्टे में क्या पड़ेगा एक सौ, क्योंकि दशमलव हटा इसके बदले एक रखो और जगह संख्या तो एगो जीरो रखो, ठीक है। अब काटो, यहाँ से क्या क्या कटेगा, ई एगो सौ, एक सौ से ई एक सौ कट जाएगा, कट जाएगा कि नहीं कट जाएगा, बिल्कुल कटेगा। अब देखो ये जीरो से ये जीरो कट जाएगा, छः से काटो छता एक छत्तीस कट गया, तीन से काटो तीन दूना छः कट गया, है कि नहीं। अब दो से काटो इसको पचास कट, पचास दूना एक सौ, ये कट गया। अब बचा गया तीन सौ चौदह गुने पचास, तो हम लिखेंगे क्या, तीन सौ चौदह गुने पचास, है कि नहीं। तो लिखते हैं तीन सौ चौदह गुने में पचास, गुना करेंगे तो कितना आएगा भाई, तो गुना कर लेते हैं जीरो से, अच्छा जीरो बार लास्ट में रख देंगे, पाँच से डायरेक्ट गुना कर देते हैं, पाँचों का बीस के जीरो और पाँच कम पाँच पाँच दो सात, पाँच तिहाई पंद्रह, ये हुआ, और जीरो है लास्ट में वो रख दो, ये हो जाएगा पंद्रह हज़ार सात सौ सेंटीमीटर स्क्वायर, ये क्षेत्रफल निकला इसलिए सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। अब हम करेंगे क्या, छायांकित भाग का क्षेत्रफल। तो सिंपल सी बात है, छायांकित भाग का क्षेत्रफल कैसे निकलेगा, यही समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल में से ये तीन त्रिज्य खंड का क्षेत्रफल निकाले वो घटा दो। तो हम लिखते हैं यहाँ पे छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर है ना, छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर कर दो क्या, समबाहु त्रिभुज के क्षेत्रफल में से घटाओ तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना निकला है या कितना दिया हुआ है पहले से, कितना दिया हुआ है सत्रह हजार तीन सौ बीस दशमलव पाँच, वो लिख दो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो लिखते हैं सत्रह हजार तीन सौ बीस दशमलव पाँच और घटा देंगे इसमें से ये तीन त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल क्या है पंद्रह हजार सात सौ। ठीक है, अब घटाएंगे तो कैसे क्या आएगा, तो ये आएगा दशमलव, इधर आएगा पाँच, जीरो में से जीरो घटाएंगे तो हमारे पास हो जाएगा जीरो, दो में से जीरो घटाएंगे तो ये हो जाएगा दो, तीन में से सात नहीं घटेगा हासिल लेंगे तो तेरह हो जाएगा, सात छः तेरह, ये छः हो जाएगा, ये बचा छः, छः में से पाँच गया तो एक, एक में से गया तो जीरो, तो ये आया सोलह सौ बीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। ओके, तो ये हमारे पास आंसर हो गया छायांकित भाग का क्षेत्रफल। I hope कि आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आया तो लाइक करना एंड दोस्तों को भी शेयर करना। अगली वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए बाय दोस्तों। ओके, स्क्रीनशॉट आप मार सकते हो। ओके।